Hello friends, good morning. Crescent education classes में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इंपॉर्टेंट न्यूज़ है एलटी भर्ती को लेकर। एलटी भर्ती का दोस्तों आज होगा फैसला। फाइनली आयोग को रिपोर्ट सौंप दी है जांच समिति ने और आज दोस्तों आयोग लेगा फैसला जांच समिति की रिपोर्ट के आधार पर। तो दोस्तों एक बहुत महत्वपूर्ण दिन रहने वाला है एलटी चयनितों के लिए। इसके अलावा दोस्तों अंग्रेजी व विज्ञान के 500 शिक्षकों की दोस्तों होगी नियुक्ति, इसके बारे में जानेंगे। और दोस्तों जो प्रधानाचार्य सीधी भर्ती का मामला चल रहा है उसके बारे में भी जानेंगे। देखिए स्कूलों में प्रधानाचार्य के पदों की कमी को देखते हुए देखिए विभागीय स्तर पर प्रधानाचार्य की सीधी भर्ती का प्रस्ताव सरकार के द्वारा लाया गया है, लेकिन इस पर दोस्तों काफ़ी समय से विवाद चल रहा है, इसके बारे में जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ दोस्तों आज की, एलटी समेत आठ भर्ती परीक्षाओं की जांच रिपोर्ट मिली, आज होगा फैसला। भैया एलटी सहित आठ परीक्षाओं की जांच रिपोर्ट उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को मिल गई है। इन परीक्षाओं का भविष्य तय करने के लिए आयोग ने मंगलवार को बैठक बुलाई है, यानी कि आज जुलाई में स्नातक स्तरीय भर्ती परीक्षा का पेपर लीक होने के बाद यूके ट्रिपल एस सी की अन्य परीक्षाओं पर संदेह खड़ा हो गया था। ये सभी परीक्षाएं कराने में विवादित company R M S techno solution की भूमिका रही थी। इस कारण आयोग ने आठ ऐसी परीक्षाओं पर जांच बैठा दी थी जिनमें एग्जाम तो कराए जा चुके लेकिन नियुक्ति प्रक्रिया पूरी नहीं हुई थी। इसके लिए रिटायर्ड नौकरशाह एस एस रावत की अध्यक्षता में तीन सदस्यीय टीम बनाई गई थी और इस टीम ने सोमवार को आयोग अध्यक्ष जी एस मर्तोलिया को जांच रिपोर्ट सौंप दी, यानी कि कल दोस्तों रिपोर्ट सौंप दी गई है आयोग के अध्यक्ष को, ठीक है ना। और यहाँ पर देख सकते हैं कि सूत्रों के अनुसार जांच टीम को उक्त आठ परीक्षाओं के ज्यादातर मामलों में नकल या पेपर आउट के बहुत पुख्ता प्रमाण नहीं मिले हैं, लेकिन जांच टीम ने नकल के मामलों में कोर्ट से आए पुराने फैसलों को भी अपनी रिपोर्ट के साथ पेश किया है। और आयोग अध्यक्ष मर्तोलिया ने बताया कि मंगलवार को इन परीक्षाओं को लेकर अंतिम निर्णय लिया जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो मुख्य मुख्य परीक्षाएं हैं, सबसे बड़ी परीक्षा तो दोस्तों इसमें एलटी की है और इसके अलावा आठ भर्ती परीक्षाओं का भी दोस्तों यहाँ पर फैसला होने वाला है आज। तो देखिए परिणाम किस किस के जारी हो गए हैं। एलटी का हो गया है, व्यक्तिगत सहायक का हो गया है, कनिष्ठ सहायक का हो गया, पुलिस रैंकर का हो गया। ये सभी लोग दोस्तों ज्वाइनिंग का इंतजार कर रहे हैं जिनके परिणाम जारी हो गए हैं। बाकी इन लोगों का परिणाम अभी जारी नहीं हुआ है। वाहन चालक है, अनुदेशक है, मुख्य आरक्षी दूरसंचार है, मत्स्य निरीक्षक है, इन लोगों की परीक्षा तो हो गई है लेकिन अभी तक इनका रिजल्ट जारी नहीं हुआ है। ये लोग तो दोस्तों ज्वाइनिंग का वेट करें। स्पेशली दोस्तों हम बात करेंगे एलटी की। तो यहाँ पर देखिए चयन आयोग ने परीक्षाओं में गड़बड़ी की आशंका के चलते बैठाई थी जांच बैठक, ठीक है ना। तो यहाँ पर दोस्तों आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण एलटी कैंडिडेट्स के लिए।
इसके बाद दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। देखिए, अटल उत्कृष्ट स्कूलों को अंग्रेजी विज्ञान के 500 टीचर मिलेंगे। यहाँ पर देखिए बात चल रही है अटल उत्कृष्ट स्कूल में, क्योंकि अटल उत्कृष्ट स्कूल दोस्तों ये होते हैं कि जो कि फिलहाल इंग्लिश मीडियम के स्कूल होते हैं। इसमें अंग्रेजी और विज्ञान के विषयों के शिक्षकों के रिक्त पदों पर भरने के लिए 500 शिक्षकों की नियुक्ति दोस्तों की जाएगी। हालिया अतिथि शिक्षक भर्ती के जरिए इन पदों को भरा जाएगा। देखिए इसका मतलब है कि गेस्ट टीचर के थ्रू दोस्तों इन पदों को भरा जाने वाला है। अटल स्कूलों में खासकर अंग्रेजी पर सरकार का फोकस है। सीबीएसई बोर्ड से संबद्ध होने की वजह से इन स्कूलों में अंग्रेजी की पढ़ाई पर जोर है, जैसे मैंने आपको बताया। लेकिन उत्तराखंड बोर्ड मूल के छात्रों के साथ कुछ स्थानों पर अंग्रेजी में दिक्कत आ रही है। दूसरी तरफ सरकार जल्दी ही विज्ञान विषयों के शिक्षकों को बेंगलुरु और प्रधानाचार्यों को लीडरशिप गुण सिखाने के लिए आईआईएम में प्रशिक्षण दिलाने जा रही है। शिक्षा मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत ने हिंदुस्तान से बातचीत में कहा कि अटल स्कूलों की सरकार ने एक प्रयोग के शुरू में, मतलब कि इसको अटल स्कूलों को सरकार ने एक प्रयोग के रूप में शुरू किया था और इसे सेंटर और एक्सीलेंस के रूप में विकसित किया जा रहा है। इन स्कूलों के धीरे-धीरे छात्र संख्या बढ़ रही है और छात्रों की सुविधा के लिए सरकार ने बोर्ड परीक्षा का शुल्क खुद उठाने का निर्णय लिया है और इसके लिए बजट भी जारी किया जा चुका है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सरकार कोशिश कर रही है कि माध्यमिक स्तर पर विषयवार सभी पदों पर शिक्षकों की नियुक्ति कर दी जाए। अतिथि शिक्षकों की नई भर्ती का निर्णय इसी के तहत लिया गया। तो दोस्तों ये अतिथि शिक्षकों के अंतर्गत ये 500 टीचर्स को रिक्रूट किया जाएगा अटल उत्कृष्ट स्कूलों में। तो यहाँ पर एक नई भर्ती दोस्तों आपको देखने को मिल सकती है। इसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे भाई प्रधानाचार्य सीधी भर्ती के बारे में। देखिए प्रधानाचार्य के दोस्तों इस समय पर उत्तराखंड में बहुत से पद रिक्त चल रहे हैं। समय पर प्रमोशन नहीं होने के कारण कई सारे हेडमास्टर है वो प्रधानाचार्य नहीं बन रहे, कई बार नियमावली का पेच आ जाता है, तो समय से प्रमोशन नहीं हुआ है तो ऊपर टॉप में प्रधानाचार्य के पद बहुत सारे रिक्त चल रहे हैं। अब ऐसे में सरकार ने फैसला लिया कि क्यों ना इनको विभागीय भर्ती से भरा जाए, यानी कि जो एलटी शिक्षक हैं, प्रवक्ता शिक्षक हैं, एक डिपार्टमेंटल एग्जाम कराया जाए, 50% पदों को दोस्तों सीधे-सीधे प्रधानाचार्य बनने का मौका दिया जाए, मतलब कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट से दिया जाए। अदरवाइज पहले क्या होता था कि 100% प्रमोशन से भरा जाने वाला पद था कि आप वहाँ पर डायरेक्ट तो नहीं पहुँच सकते, आपका प्रमोशन होगा तभी जाके आपको मतलब वहाँ पर जो पद मिल पाएगा। ओके, अब 50% पदों को तो भरा जाना है, लेकिन इसमें क्या है कि जो योग्यता है वो दोस्तों बहुत ज़्यादा आड़े आ रही है। इसमें कहीं ना कहीं जो एलटी शिक्षक हैं उनको कहीं ना कहीं दरकिनार किया गया है। तो एलटी जो शिक्षक हैं वो दोस्तों इसका बहुत ज़्यादा विरोध कर रहे हैं। राजकीय शिक्षक संघ ने प्रधानाचार्य पदों पर 50% सीधी भर्ती से भरे जाने वाली नियमावली में एलटी शिक्षकों की अनदेखी करने का इन्होंने आरोप लगाया है। कहा है कि यह संविधान के अनुच्छेद 14 में उल्लिखित समानता के अधिकार का उल्लंघन है।
और राजकीय शिक्षक संघ के पूर्व मंडलीय मंत्री शिव सिंह नेगी ने सरकार द्वारा प्रधानाचार्य सीधी भर्ती नियमावली का विरोध कहा और कहा कि इसमें योग्यता और अनुभव होने के बाद भी प्रधानाचार्य भर्ती सीधी भर्ती शासन स्तर से ऐसे अव्यावहारिक इसमें स्टैंडर्ड्स बनाए गए हैं कि अधिसंख्य एलटी शिक्षकों को अवसर प्राप्त नहीं हो रहे हैं। और इसमें कहा कि प्रधानाचार्य जो पद होता है वो पदोन्नति का पद है, जो पदोन्नति से शत प्रतिशत भरा जाना चाहिए। इस प्रकार की नियमावली बनाकर सरकार की विद्यालय में प्रधानाचार्य नियुक्त करने की मंशा पर सवाल खड़े हो रहे हैं। इनका ये मानना है कि भैया जो प्रधानाचार्य का पद है वो हंड्रेड परसेंट प्रमोशन का पद है, अब ऐसे में इसको सीधी भर्ती से कैसे भरा जा सकता है। यदि सरकार प्रदेश के विद्यालय प्रधानाचार्य नियुक्त करने की मंशा साफ है तो तत्काल नियमावली में संशोधन कर एलटी शिक्षकों को भी शामिल करे और सरकार इस प्रकार के नियम लागू कर रही है जिससे एलटी शिक्षकों के हित प्रभावित हो रहे हैं। कहा शिक्षक तीस से पैंतीस वर्षों की सेवा के बाद एलटी व प्रवक्ता पद से ही सेवानिवृत्त हो रहे हैं। एक ही पद पर वर्षों से कार्य करने से शिक्षक कुंठित हो चुका है। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर एलटी को मौका नहीं मिल पा रहा है, प्रवक्ता को तो मौका मिल जाएगा, लेकिन एलटी शिक्षकों के लिए कहीं ना कहीं यहाँ पर दिक्कत आ रही है। एलटी शिक्षक और प्रवक्ता शिक्षक दोनों के दोनों चाहते हैं कि वो प्रधानाचार्य सीधी भर्ती में प्रतिभाग कर सके। प्रवक्ता को तो इन्होंने अच्छे से मौका दिया है, लेकिन एलटी शिक्षकों को मौका नहीं मिल पा रहा और इसी बात का तब से काफ़ी समय से विरोध चल रहा है। एक तरफ दूसरा कैडर भी है, जो हम बात करेंगे हेडमास्टर्स की, जो कि ऑलरेडी ऊपर हैं, तो वो चाहते हैं कि भैया सीधी भर्ती में नए कैंडिडेट्स को मौका मिले ही ना, सीधे सीधे शत प्रतिशत प्रमोशन से ही भरे जाए। यानी कि जो काफ़ी सीनियर टीचर है वो चाहते हैं कि भैया हम लोग जब यहाँ पर बैठे हुए हैं और काफ़ी समय से हमारा प्रमोशन नहीं हुआ है तो हमारा प्रमोशन कर दो। हालांकि अभी उन लोगों के साथ भी दिक्कत है कि वो लोग अभी अपने नियम मानक को पूरा नहीं कर पा रहे, क्योंकि एक न्यूनतम सेवा की आवश्यकता होती है। जब आप एक पद से दूसरे पद में प्रमोट होना चाहते हैं तो आपको एक न्यूनतम सेवा की आवश्यकता होती है। जैसे अगर आप हेडमास्टर से प्रिंसिपल बनना चाहते हैं तो आपको न्यूनतम पाँच साल की सेवा आवश्यकता होती है, पाँच या तीन साल होती है, मैं एकदम श्योर तो नहीं हूँ, लेकिन फिर भी इतनी सेवा की आवश्यकता होती है। तो कई सारे हेडमास्टर है दोस्तों अभी उस आ, मानक को पूरा नहीं कर पा रहे हैं, जिस कारण से उन हेडमास्टर का प्रिंसिपल पर प्रमोशन नहीं हो पा रहा। लेकिन सबसे मजे की बात यह है कि हेडमास्टर कम है और प्रिंसिपल दोस्तों ज़्यादा है। इसका मतलब कहीं ना कहीं अगर पूरे हेडमास्टर का प्रमोशन भी प्रिंसिपल पे हो जाता है तो भी काफ़ी सारे पद प्रिंसिपल के रिक्त रह जाएंगे। इसलिए सरकार ने फैसला लिया है कि विभागीय भर्ती के द्वारा पचास प्रतिशत सीधी भर्ती के द्वारा एलटी और lecturer, खैर अभी तो बात करेंगे lecturer की, तो lecturer को मौका दिया जाए कि भैया वो प्रिंसिपल डायरेक्ट बन सकें। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care and good bye.